नमस्कार, मैं शिवानी मांगवानी और आप देख रहे हैं न्यूज लाइफ चांद से सिर्थ 35 किलो मीटर दूर चंद्रयान विक्रम को दूसरी बार किया गया दी और्बिट इसनों ने आज सुबा 3.42 बजे चंद्रयान 2 के विक्रम लैंडर को दूसरी और आखरी बार सफलता पूर्बग दी और्बिट किया इसके साथ ही चंद्रयान 2 चांद के दक्षिने दूर्फ की और अंतिम कक्षा में पहुँच गया है चंद्रयान 2 अब चांद से महस 35 किलो मीटर दूर है साथ सितंबर को यहीं से चंद्रयान चांद की सदे को सपर्ष करेगा और बिटर और लैंडर सही काम कर रहे है प्रधार मंतरी नरेंद्र मोदी ने रूस के रासपती व्लादी मीर पुटीन के साथ शिप बिल्डिंग कामप्लेक्स का दौरा किया यह रूस का सबसे बड़ा शिप निर्मान केंद्र है इसे पूर्व रूस के उप विदेश मंत्री इगार मॉर्गुलोफ की उपस्थिती में पिम मोदी को व्लादी वॉस्तॉक हवाई यड़े पर गौड अफ ऑनर दिया गया पिम मोदी राजपति पुतीन के विशेश आमंत्रन पर इस्टन एकिनॉमिक फौरम की बैठक में बतौर मुख्या तित्य शामिल होंगे रूस के सुदूर पूर्च छेत्र का दौरा करने वाले पहले पिम बने मोदी PM मोधी रूस के सुदूर पूर्ष छेत्र का दौरा करने वाले देश के पहले प्रधान मंतरी बन गए है PM मोधी रूस यात्रा के दौरान रक्षा, असेन्य परमानू, उर्जो और अंतिरिक्ष के छेत्र में सयोग बढ़ाने पर विचार करेंगे मोधी ने कहा कि रूस अब भारत के अंतिरिक्ष यात्रों को परिक्षन देने में मदद करेगा इंस्टन एकनॉमिक फॉरम के मंच से भारत को एशिया प्रशान छेत्र में अंतरास्टे सोयोग बढ़ाने का अफसर मिलेगा मांसोन का आखरी महीना शुरू होने के साथ ही देश के कुछ इलाकों में भारी बारिश हो रही है मौसम विबाग ने मुंबई और इसा, कोकर, गोवा के इलाकों में तेज बारिश की चेतावनी जारी की है इसके अलावा उत्राखर्ण, उत्रप्रदेश, राजिस्थान, मध्य प्रदेश, विधर्थ, चत्तिसगर, मध्य महरास, कुछराथ, तेलांगना, करनाटक, लक्ष्यदीब और टटिय आंध्रप्रदेश में भी जमाजम बारिश की संभावना जताई गई है करनाटक की कांग्रिस नेता डीके शिफ्कुमार की गिरफ्तारी के बाद राजिय में जगा जगा प्रदशन हो रहे हैं रामनगर में देर राद दो बसों को आग की हवाले कर दिया गया जबकि 10 बसों पर पत्राव किया गया इसे देखते हुए रामनगर पोलिस ने बसों के संचालन पर अगले आदेश तक रोक लगा दी है और स्कूल कॉलेज बन कर दिये गये हैं दीके शिफ्कुमार को मनी लॉडरिंग के आरोप में एडी ने गिरफ्तार भी कर लिया है पाकिस्तानी मूल के लोगों ने लंदन में भारती उच्चयोगों पर किया हमला जमू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाये जाने के बाद से पाकिस्तान की बॉकला हट रोज सामने आ रही है इसी कड़ी में पाकिस्तानी मूल के लोगों ने लंदन में भारती उच्च योगों को निशाना बनाते हुए पत्थरबाजी की वेट अमाटर, जूते, स्मोग, बम, बोतले और अंडे फैके ब्रिटेन के कोने-कोने से करीब 10,000 पाकिस्तानी मूल के लोग बसों में सवार होकर भारती उच्च योगों के सामने पहुचे और जमकर हंगामा भी किया साओधी अरब में पाकिस्तानी डॉक्टरों के मानेता खत्म, वापस जाने का आदेश साओधी अरब में धहर है पाकिस्तानी डॉक्टरों को अपने देश वापस जाने का आदेश दे दिया गया है साओधी अरब सरकार ने पाकिस्तान से MS और MD की डिगरी लेकर आये डॉक्टरों को आयोग्य ठहराते हुए कहा कि पाकिस्तान में इन दोनों डिगरी की पड़ाई उस इस्तर की नहीं है कि उन्हें यहां प्रैक्टिस करने दिया जाए पाकिस्तान डॉक्टर सबसे जादा साओधी अरब में है लेकिन अब ये डॉक्टर वापस पाकिस्तान जा रहे है कनाड़ा के वारेन बफे कहे जाने वाले निवेशक प्रैम वत्स ने अगले पांच वर्शों में भारत में पांच अरब डॉलर का और निवेश करने की बात कई है प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी से मिलने के बाद प्रेम वत्स ने भारत को दुनिया का नंबर वन देश बताया प्रेम वत्स ने भारत की अर्थवस्ता में सुस्ति की बात को खारिस किया और कहा कि यह शांदार मौकी है हैदरबाद में जन में वन्स टॉरंटो स्थित फियर फेक्स फाइनेंशियल होल्डिंग्स के चेर्मेन है 58 साल के बाद दिगध विकेट कीपर दलजीत ने लिया सन्यास भारत में पिच क्युरेटर के काम को पहचान दिलाने वाले दलजीत सिंग ने 22 साल तक पिचो की देख रेकी उनने साल तक बतोर विकेट कीपर बल्ले बाज अपनी धाग जमानी के बाद महय कोच और पिच क्युरेटर रहे जलदीत ने 27 फर्स क्लास में मैचों में विकेट के पीचे 225 शिकार किये है अब करीब 80 साल की उम्रे में दलजीत सिंग ने BCCI के चीफ कुरेटर के पस्सिस अन्यास ले लिया है फिल्म मिशन मंगल ने उस्टेलिया में बनाया खास रिकॉर्ड जगन शक्ती की निर्देशन में 32 करोड रुपे के बजट में बनी फिल्म मिशन मंगल ने उस्टेलिया में एक नया रिकॉर्ड बना दिया है ये फिल्म उस्टेलिया में अक्षिकुमार की अब तक की सबसे जादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है उस्टेलिया में मिशन मंगल की कुल कमाई 3 करोर रुपे को पार कर गई है इसी तरह मिशन मंगल ने उस्टेलिया में हाउसफुल सीरिस, केसरी, पैडमेन की कमाई का रिकॉड तोर दिया है आज के लिए बस इतना ही कल फिर आजिरोंगे नई खबरों के साथ तब तक देखते रहें और सब्सक्राइब करें नियूस लाइफ